तो खबर भूपाल से हरियाना चुनाव नतीजे पर सीएम डॉक्टर मुहनियाधव का बयार सामने आया है उन्होंने कहा कि असल में ये चुनाव कॉंग्रेस का नहीं था बलकि राहुल गांदी के फेल होने का था निशित रूप से भाजपा की सरकार ने जो दस सालों में काम किया है प्रधानमंत्री नरिंद मोदी की कारेपधती का आसर पड़ा है और यही कारण है कि हरियाना में तीसरी बार भाजपा की सरकार बनने जा रही है सभी नव निर्वाचित जनप्रतिनी दियों को मैं बढ़ाई देता हूँ भर्याना चुनाव को लेकर मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहनी आदव ने सभी निर्वाचित जनप्रतिनी दियों को बढ़ाई दी है से भारती जनता पार्टि की पिछले 10 वर्ष की सरकार ने जो काम किया एश्वाचित प्रदान मंत्री के कारिप अध्यति के जवा सर पड़ा है और यही करण है कि हरियाना तीसरी बार भारती जनता पार्टि की सरकार बनने जा रही है मेरी अपनी ओर से हमारे हर्याणा के सभी भाज़पा के नेताओं को पदादीकारियों को माननी मुख्यमंत्री नायव सिंग सेनी जी उनके सभी मंत्री और सभी निरवाचित जन प्रतियों को मैं बदाई जन जा रहा हूं जो निरवाचन की तरफ बढ़ रहे हैं मैं जैसे मैंने खुसायम ने दोरा भी किया और मैं उस समय निश्टरूप से जो बोला था कि ये असली में चुनाव कांग्रेश का नहीं था ये राहूल गांदी की फेल होने का चुनाव था राहूल गांदी एक बार दो बार तीन बार जिस प्रकार से वो अपनी फो खटर ने बी भी लाइन रखी थी नायव सिंग सेे निजी ने भी रखी ए कि हैंट के हम सब मिलकर विकास की बात करते हैं और विकास की बाद जनता पसंद करती इसलिए भारतियएंटा पर्टी में एक बार भी कमल खिलने जा रहा है